आप लोगों में से काफ़ी लोगों को पहले भी पता होगा, मैं दोबारा से बता देता हूँ कि microsoft excel के अंदर आप chat gpt का इस्तेमाल कर सकते हैं within Microsoft Excel by using add in. कौन सी एड इन है दोबारा से मैं आपको बता देता हूँ। आपने एड इन पे जाना है, यहाँ पे लिखना है ऑटो पायलट। ऑटो पायलट की ये वाली एड इन को आपने ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद ये एड इन कुछ इस तरीके से आपके सामने आ जाएगी और यहाँ पे आप इसको स्टार्ट यूजिंग कर सकते हैं और यहाँ पे कुछ भी टाइप करेंगे वो उसका आंसर देता जाएगा। अगर आप यहाँ से कोई चीज़ इंसर्ट करना चाहें इनसाइड, uh, uh, इंसर्ट डॉक्यूमेंट, तो आप वो भी कर सकते हैं। There are many other things. तो ऑटो पायलट जो है वो पहली एड इन है। इसके अलावा यहाँ पे अगर आप सिर्फ जीपीटी लिखेंगे तो आपके पास पावर जीपीटी भी है, जीपीटी फॉर excel भी है, जीपीटी फॉर excel वर्ड भी है, GPT chat GPT for Excel भी है, and there are many other add-ins जो एआई एडिट, फार्मूला एडिटर और बाकी चीज़ों को यूज़ करके आपको हेल्प आउट करती हैं। नॉट दिस वन ओनली, इसके अलावा भी आपके पास अगर आप अपनी जो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के ऊपर जाएं और यहाँ पे अगर आप अकाउंट के ऊपर क्लिक करें, then in inside here you can also see something related to Microsoft Copilot. Let me see कि यहाँ पे मौजूद है कि नहीं है। यहाँ पे मेरे पास नहीं है, but on the other side अगर आप यहाँ पे टॉप बॉटम पे देखें तो को पायलट इन विंडोज़ यहाँ पे मौजूद होता है। आप इसको भी यूटिलाइज कर सकते हैं बाय यूजिंग योर माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट, और यहाँ पे आप सारे का सारा chat GPT, GPT four और बाकी चीज़ों को इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आप बॉटम राइट पे जाएं, ठीक है, मेरी तस्वीर के बिल्कुल नीचे, जब आपके पास विंडो 11 है। नहीं है तो आप गूगल पे जाएं, गूगल पे जाके यहाँ पे लिखें माइक्रोसॉफ्ट को पायलट। माइक्रोसॉफ्ट को पायलट जो है ये बेसिकली excel, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड और Copilot for Microsoft Office 365, ये बीस डॉलर मेरे ख्याल से पर मंथ लेते हैं, and then they provide you chat GPT 4 की फैसिलिटी इनसाइड एनी डॉक्यूमेंट। आपको एल एल एम यानी कि लार्ज लैंग्वेज मॉडल के बेस पे डेटा को एनालाइज करना है, डेटा की रिपोर्ट्स बनाना और उस पर काम करने के लिए हेल्प आउट, अ, जो है वो करते हैं, ठीक है। तो लार्ज लैंग्वेज मॉडल को यूज़ करने के लिए माइक्रोसॉफ्ट का अपना जो, अ, प्रॉपर पैकेज है उसको बोलते हैं माइक्रोसॉफ्ट को पायलट, ठीक है। तो माइक्रोसॉफ्ट को पायलट भी आप यूज़ कर सकते हैं और जो मैंने आपको जीपीटी की डिफरेंट Addins बताई हैं वो भी आप यूज़ कर सकते हैं for your, uh, chat GPT inside Excel.